भारत और साउथ अफ्रीका के बीच आज से तीन मैचों की वनडे सीरीज का आगाज हो चुका है। सीरीज का पहला मुकाबला न्यू वॉन्डर्स स्टेडियम जोहान्सबर्ग में खेला जा रहा है। मुकाबले की शुरुआत अफ्रीकी कप्तान एडन मार्करम के टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने के साथ हुई। मैच में भारत की ओर से 22 वर्षीय युवा खिलाड़ी साई सुदर्शन को डेब्यू का मौका मिला है। वह इस मुकाबले में ऋतुराज गायकवाड़ के साथ टीम इंडिया के लिए ओपन करते हुए नजर आएंगे। साई सुदर्शन के लिए वाकई में ये एक बहुत बड़ा मोमेंट है। साई सुदर्शन तमिलनाडु के लिए घरेलू क्रिकेट खेलते हैं और उन्होंने घरेलू टीम के लिए लगातार अच्छा परफॉर्मेंस किया है। इसके अलावा आईपीएल में वे गुजरात टाइटंस के लिए भी पिछले दो सीजनों में शानदार परफॉर्मेंस करते आ रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं कि साई सुदर्शन आखिर हैं कौन। साई सुदर्शन का जन्म 15 अक्टूबर 2001 को चेन्नई के तमिलनाडु में हुआ था। वह एक ऐसे परिवार से आते हैं जो खेल से काफ़ी जुड़ा हुआ है। साई सुदर्शन के माता और पिता उषा और आर भारद्वाज दोनों ही एथलेटिक रह चुके हैं। जी हाँ, उनकी मां उषा भारद्वाज एक वॉलीबॉल खेल के रूप में तमिलनाडु का प्रतिनिधित्व भी कर चुकी हैं। वहीं उनके पिता आर भारद्वाज एक शानदार एथलीट थे, जिन्होंने दक्षिण एशियाई खेलों में ढाका में देश का प्रतिनिधित्व किया था। आज साई सुदर्शन टीम का प्रतिनिधित्व करने के लिए तैयार हैं, मगर ये नाम आपने पहले भी सुना होगा। जी हाँ, आईपीएल 2023 के फाइनल में गुजरात टाइटंस की ओर से खेलते हुए साई सुदर्शन ने कमाल की छियानवे रनों की पारी खेली थी। चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ भले ही वे अपना शतक पूरा ना कर सके हों, लेकिन उनकी ये पारी हमेशा के लिए यादगार बन गई। युवा बल्लेबाज ने शुभमन गिल के साथ ओपन करते हुए 204 के स्ट्राइक रेट से मात्र सैंतालीस गेंदों पर छियानवे रन बनाए थे। गुजरात ये फाइनल मुकाबला नहीं जीत सकी, लेकिन साई सुदर्शन सभी का दिल जीतने में सफल रहे। आईपीएल में साई ने तेरह मैचों में चार अर्धशतक की बदौलत 507 रन बनाए हैं, जबकि अगर उनके लिस्ट ए करियर की बात की जाए तो लिस्ट ए करियर के 25 मुकाबलों में साई ने छह शतक और चार अर्धशतक के साथ एक हज़ार दो सौ उनहत्तर रन बनाए हैं। साई सुदर्शन का करियर बेहद युवा है और उम्मीद की जा रही है कि भारत के लिए वे फ्यूचर स्टार के तौर पर सामने आएंगे। वर्ल्ड कप 2023 के खत्म होने के बाद से ही रोहित शर्मा, विराट कोहली समेत ज़्यादातर सीनियर प्लेयर एक्शन से बाहर हैं। सीनियर खिलाड़ी साउथ अफ्रीका के साथ होने वाली टेस्ट सीरीज से कमबैक करेंगे। ऐसे में युवा खिलाड़ियों के पास अपने आप को साबित करने का ये बेहतरीन मौका होने वाला है। बात अगर दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन की करें तो सबसे पहले बात भारत की करते हैं। भारत की ओर से कप्तानी के एल राहुल कर रहे हैं। टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन में उनके अलावा ऋतुराज गायकवाड़, debutant Sai Sudharsan, श्रेयस अय्यर, तिलक वर्मा, संजू सैमसन, अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह, आवेश खान, कुलदीप यादव और मुकेश कुमार के नाम शामिल हैं। बात अगर साउथ अफ्रीका की प्लेइंग इलेवन की करें तो इनकी ओर से Reeza Hendricks, Tony de Zorzi, Aiden Markram कप्तान, Rassie van der Dussen, Heinrich Klaasen, David Miller, Wiaan Mulder, Andile Phehlukwayo, Keshav Maharaj, Tabraiz Shamsi और नैंद्रे बर्गर को जगह मिली है। साई सुदर्शन के ऊपर आपका क्या रिएक्शन है कमेंट कर ज़रूर बताएं। ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें।